तो इस वीडियो में जो हम Taste करने वाले इस Havmor के blockbuster cookie cream ice cream को, तो चलिए शुरू करते हैं। इस तरह से आपको इसकी पैकिंग देखने मिलती है। यहाँ पे इलस्ट्रेशन देखने मिलेगा Ice cream का, वेजिटेरियन प्रोडक्ट है, मेड ऑफ मिल्क, इसलिए Ice cream है ना कि फ्रोजन डेजर्ट है। यहाँ पे इन्होंने लिखा है may the crunch be with you, cookie cream dark compound covering coated ice cream. यहाँ पे क्रिएटिव विजुअलाइजेशन दिया है, लेकिन इससे सिमिलर Ice cream जो इसके अंदर आपको जो देखने मिल जाएगी। बात करते हैं इसके नेट कंटेंट की, 90 ml net content है। प्राइसिंग यहाँ पे आपको देखने मिलेगी जो है सिक्सटी रुपीज। इंग्रीडियंट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे इंग्रीडियंट्स देखने मिलेंगे। यहाँ पे Inner Layer के इंग्रीडियंट्स है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एज यूजुअल सारे Ice cream के इंग्रीडियंट होते हैं वो सारे यहाँ पे सिमिलर आपको देखने मिल जाएंगे। Outer Layer के इंग्रीडियंट है डार्क कंपाउंड कवरिंग 33%, उसमें ये सारे इंग्रीडियंट्स जो इंक्लूडेड है, तो आप इन सभी इंग्रीडियंट्स को पॉज करके पढ़ सकते हो। एलर्जन इन्फॉर्मेशन है, contains milk, wheat and soy में कंटेन नट एंड सल्फाइट। बात करते हैं न्यूट्रिशन फैक्ट्स की, न्यूट्रिशन फैक्ट्स डायरेक्टली दी है एज पर 90 ml के कंजम्पशन पे आपको जो ये सारे न्यूट्रिएंट्स इसमें से मिलेंगे। पूरी Ice cream को कंज्यूम करोगे तो आपको इसमें से इतनी एनर्जी, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एटसेट्रा ये सारी चीज़ें जो देखने मिल जाएगी। स्टोरेज टेम्परेचर दिया है, स्टोरेज कंडीशन माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस और बिलो के टेम्परेचर में आपको इसे रखना है। फिर जो है बात करते हैं इसके मैन्युफैक्चरर की, और अगर आपको पता करना है इन दो एड्रेस में से कौन से एड्रेस पे आपके Ice cream की मैन्युफैक्चरिंग हुई है तो बैच नंबर यहाँ पे देखने मिलेगा। इसका फर्स्ट कैरेक्टर देखना है एन, तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है एन के हिसाब से नारोदा अहमदाबाद गुजरात में। ये इनका F S S A I licence number है। साथ ही में कुछ क्वेश्चन क्वेरीज होंगे तो आप जो ये एड्रेस है यहाँ पे जो हमें दिया है मैन्युफैक्चरर और मार्केटर का, उसके ऊपर आप कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर इस मेल आईडी के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर इस साइट पे इन्हें जो विजिट करके कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीज़ें लिखी है, मेड ऑफ मिल्क वगैरह ये हो। फिर बात करते हैं manufacturing date and best before की, तो यहाँ पे इसकी आपको मैन्युफैक्चरिंग डेट देखने मिल जाएगी, यहाँ पे इसकी बेस्ट बिफोर देखने मिल जाएगी। तो इसे देखते हैं इसकी शेल्फ लाइफ है 1 ईयर है from date of manufacturing. Again आपको जो है रेफ्रिजरेटर में रखना है माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस, जो बर्फ रखते हैं हम वहाँ पे इसे रखना है। तो चलिए अब झट से इसे ओपन करते हैं और Taste करते हैं। इसलिए मैं जल्दी जल्दी से बात कर रहा था क्योंकि मुझे इस Ice cream को जो है पिघलने नहीं देना है, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। वैसे Ice cream ज़्यादा जल्दी पिघलती नहीं है एज़ कंपेयर टू हमारे जो फ्रोज़न डेजर्ट होते हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने पहले आपको Ice cream नहीं दिखाई, पहले इसके बारे में बताया, फिर आपको अभी Ice cream दिखा रहा हूँ। तो ये रही Ice cream, कुछ इस तरह से देखने मिलती है। ब्लॉकबस्टर नाम दिया इस Ice cream को इन्होंने, थोड़ा डिफरेंट नाम, मैंने पहले कभी ऐसे ब्लॉकबस्टर नाम की Ice cream जो है देखी नहीं थी, तो ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ। अभी Taste भी करूँगा Havmor की blockbuster ice cream, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। इलस्ट्रेशन से तो बिल्कुल कलर ही मैच नहीं कर रहा है इसका, एकदम डिफरेंट ही कलर यहाँ पे देखने मिलता है आपको Ice cream का। तो चलिए अब जो है मैं इसे Taste करके आपको बताता हूँ एग्जैक्टली जो है इस blockbuster ice cream की जो है किस तरह से Taste आपको देखने मिलती है। इनर एंड Outer Layer, नीचे प्लेट ले लेते क्योंकि टूट सकती है Ice cream. तो यहाँ से एक मैं बाइट लेता हूँ और आपको एग्जैक्ट Taste कैसी हो सकती है, क्या हो सकती है बताता हूँ।
तो ये Outer Layer है, ये Inner Layer है और एज पर द इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे जो है इन्होंने Cookies 3.5% ऐड की है, चॉकलेट है, Milk Solids है, Artificial FLAVOUR है वैनिला चॉकलेट का, Stabilizer वगैरह ऐड किया है, कलर्स तो इसमें ऐड किए ही है। Outer Layer में अगेन वही सारे Sugar, Cocoa Solids वगैरह, बटर है इसमें, कोका बटर है, Cookies अगेन इसमें भी है 2.1%। तो मैं कहूँगा कि chocolate vanilla flavour ice cream है विद कुकी क्रंच है इसके अंदर। तो बहुत जो है कंबाइंड Taste जो आपको इसकी देखने मिलती है इस Ice Cream की, जो डेफिनेटली बहुत अच्छी है। यहाँ पे वैनिला की भी जो है अलग से लेयर है, तो टोटल 3 लेयर्स है। ये इनर है, ये वैनिला है अंडर द चॉकलेट, तो ऐसे 3 लेयर्स देखने मिलती है, ये देख सकते हो। लेकिन इनर जो आपको इनर एंड Outer Layer के इंग्रेडिएंट्स दिए, तो Inner Layer में जो है ये वैनिला भी है इसके बीच में, जो पूरा Ice Cream में देखने मिलता है। तो डेफिनेटली बहुत अच्छी Taste है और डिफरेंट Taste है। जितने भी मैंने Havmor के Ice Cream ट्राई किए इससे पहले, उन सब में जो है इसकी Taste बहुत डिफरेंट है। और अभी मैं कह सकता हूँ कि इसकी जो प्राइसिंग है, जो 60 रुपीज़ इन्होंने बताई है, वो डेफिनेटली वर्थ है। अगर आपको कुछ डिफरेंट Taste ट्राई करनी है, आपको कंबाइंड Taste चाहिए, कुकी, क्रीम, वैनिला, चॉकलेट, उन सब की एक ही Ice Cream है, तो आप डेफिनेटली जो है इस Havmor के blockbuster cookie cream ice cream को जो है ट्राई कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नीचे क्वेश्चंस कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।